नमस्कार जोतीस वास्तू और उपाई के चनर्मा आपका स्वागत है बात करेंगे आज के राशी फिल की आज दिनांग 21 फरवरी 2023 दिन मंगलवार है तो मेश राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा इसके विस्तिर चर्चा करेंगे मेश राशी वालों के लिए आज चनर्मा लाब भाओं में चल रहे हैं तो लाब भाओं के चनर्मा हर कारें में लाब दिलाते हैं और सफलता दिलाते हैं आज आप छोटे बड़े सभी के साथ बंडिंग अच्छी रखें क्योंकि परिवार का आपको सयोग मिलता है जब परिवार का सयोग मिल रहा है तो हमारे लिए सबसे जरूरी बात है कि हम अपने वाणी पर सेयम रखें और परिवार वालों के ध्यान रखें और उनका साथ हमको हर समय चाहिए होता है तो आप इसीज का ध्यान रखें आज आप वर्क प्लेस में हैं तो आपके मेनत करेंगे आप और आपके मेनत रंग लाएंगे सामजी गुरूप से भी आज आप एक्टिव रहेंगे और परिवार में आप के बॉंडिंग तो मजबूत होईगी इसासाथ आप परिवार की सुक्सुईदाओं का भी ध्यान रखेंगे और सुक्सुईदाओं से संबंदित आप वहाँ पे खर्चा भी कर सकते हैं कोटकचरी का मामला है तो कोटकचरी के मामले में मामले में आपको विज़े मिलेगी और आपके पक्ष में ही ये मामला सुल्टेगा परिवार का सपोर्ट है और साथ ही साथ आप परिवार के साथ आज पूरा दिन अच्छी तरह से बेतीत करेंगे और बहुत ही खुशनुमा माहूल आज परिवार में रहेगा चंद्रमा जब भी लाव भाव में रहता है तो विक्ति में उड़जा बहुत अच्छी होती है क्योंकि उसको हर कारे में सपलता मिलती है और वेपार में लाव मिलता है यानि कि एक तरह से देखें तो आज दन लाव के स्थिति है दन का आगमन आपके पास हो रहा है हर सेत्र में लाव है और अगर आप वेपारी हैं तो वेपार सेत्र में आज कुछ नया करेंगे और वर्क प्लेस पे आप खुद जाके सभी चीज़ों को देखेंगे और जो भी प्रॉबलम हैं उसको सौल्व करेंगे और अपने लाव के रास्ते को और ज्यादा अच्छा सुईदा जनक बना लेंगे एक तरह से आज आपके कॉंट्रेक्ट बनने वाले हैं उससे आपका लाव पड़ेगा आज आपको नौकरी पेशा है तो वर्क प्लेस पे कोई नई जिम्यदारी मिल सकती है और अगर आप वेप आ रही हैं तो वर्क प्लेस पे आप स्वेम जाके कारे का निप्टारा करेंगे और अपने कारे को अच्छी तरह से अंजाम देके लाव के रास्ते खुलेंगे पूरा हर्चे के जहां भी रहेंगे मावल बहुती सकारात्मक रहेगा और आज आपके अधिकार शेत्र में भी वरती हो रही है चाहे आप घर में रहें चाहे आफिस में रहें या आप कहीं भी रहें सोसाइटी में रहें आपको आज अधिकार मिल रहे हैं और आप उन अधिकारों का यूज कर रहे हैं और आप बहुत ही सकारात्मक रूप से पॉजिटिव रूप से आत्मे विश्वास से आज बरे हुए हैं। आज आप पूरी दिन योजना पर टंग से कारे करेंगे। एक एक कारे को लेंगे और उनकी योजना बनाके आगे बढ़ते वे चले जाएंगे। इससे आप वेपार में भी मुनाफ़ा कमा लेंगे। वेपार में आप इस तरह की योजनाओं को आज स्टार्ट करेंगे। या आपके लाब बढ़ते वे नजर आएंगे। आज आप कुछ ऐसा करेंगे कि अगर आप वेपार में होँचे नोकरिमों किसी में भी हो। आज आप कुछ ऐसा करेंगे कि आपके आसपास वाले लोग आपको आटोमेटी की सपोर्ट करने लग जाएंगे, इतना बड़िया आज आपका औरा रहेगा और आपके कारेशली रहेगी, तो जब आदमी सफल होता है, उसके कारेशली अच्छी होती है, परिवार का सपोर्ट होता है, तो अपने आपी सब चीजें अच्छी होती चले जाती है, प्रेम की बात करें, तो प्रेमी जीवन में आपके थोड़ा सा कन्फूजन की स्थिति है, लब पार्टनर को समझने का क कोशिस करें, और अपने संबंदों पर ध्यान दें, क्योंकि वहां पर थोड़ा सा आपको स्थिति को समालना पड़ेगा, दामपत्य जीवन की बात करें, तो दामपत्य जीवनाच बढ़िया है, दामपत्य जीवन में कोई परिशानी नहीं है, और आपका पार्टनर और आ उच्छे शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं, आई टी सेत्र के हैं, उनको ये जो समय है, उनको हर सेत्र में लाब मिलेगा, और उनका प्रेदेशन बहुती शेष्ट रहेगा, आज वेपारी हों या आप कोई भी नौकरी वाले हों, कोई अगर आप शुप कारे करना चाहते हैं तो सबसे बड़ी है टाइम है आपके लिए बारा बज़ के पंदरा मिनट से दो बज़े तक, और राउकाल है, तीन से तीन बज़े से लेके साड़े चार, तो तीन बज़े से साड़े चार के बीच में कोई भी मिटिंग अगर आप वेपार से संबंदित रखते हैं, तो उ इसको बारा बज़ के पंदरा मिनट से दो बज़े के बीच में रखें, इससे आपके लाप के मात्रा बढ़ेगी और आपके कारे भी सही होएंगे, आज शत्वी से नक्षद के बाद पूरू बाद पनक्षद है और यह सब पंचंग के नक्षद रहें, तो आज पंचंग क तिलक अपने उस पे लगाएं, मस्तक पे, साथि आज का ब्राउन कलर सुब है, आज एक और काम करिए, आज बगवान गणपती की अरादना आवस्या करें, इससे आपके लाप के रमार्ग मारे रुकाउट ने दूर होगी, बाकि आपका दिन ठीक है, आई यू आरों के रै होती रहे होती रहे, इसी शुब कामना के साथ नमस्कार